आरपी भारत केवल खबरें और कुछ नहीं मुश्यदाबाद जिले के ब्रहमापुर अपरें व्यवसाई निलांकर मंदल को पाकुर पुलिस ने जारखंड के महिशपुर से छापे मारी कर ब्रामत कर लिया है और इस कप्तान राजीव रंजन सिंग ने पत्रकारों को जानकारी देते हुए बताया कि पच्छे मंगा के मुश्यदाबाद जले के ब्रहमापुर के व्यवसाई निलांकर मंदल को पंद्रह जनवरी को साथ से आठ व्यक्तियोंने कारेले में घुस कर मारपीट करते हुए अपरहन कर लिया था इस संबन में ब्रहमापुर थाना कांड दर्ज किया गया था गहमापुर पुलिस को जहारखंड के बाकर चला के अंतरगत महिशपुर में अपरन करताओ दुआरा जवसाई को छुपाये की सूच ना मिली थी मंगाल पुलिस ने पुलिस कप्तान को जानकारी दी इडर पुलिस कप्तान ने गंबीरता से लेते हुए महिशपुर थाना प्रभारी को मुबाल लोकेशन के आदार पर छापमारी करने का निर्देश दिया S.P. ने बताया कि महिशपूर थानप्रमारी के नित्रत्व में टीम गठित की गई और ताबर तोड चापेमारी की गई चापेमारी के दौरान पुलिस को पता चला की अपरन करता शुमेनन्दू कुमार दास महिशपूर पोस्ट ओफिस के पास अपने घर में अपरन को छुपा कर रखा है इस पर चापेमारी दल जब शुमेनंदू के घर पर चापेमारी करने गई तो उसी समय लाल रंग एक मेरुन रंग का होंडा सिटी कार तेज रफ्तार से गौना पाड़ा की ओर भागने लगा। पुलिस पीछा कर वाहन को रोका तलाश नेने पर चार यक्ति वाहन छोड कर भागने लगे। अब बरहंपूर थाने में कल एक अफारं की जटना होई थी इसकी सुचना पुलिस को वहां पे थाना प्रभारी और मर्येपाद आजिकागियों के द्वारा दी गई थी एक वहां के द्रोसाई है निलांकर मंदल इनका अफारं करते रखा गया है महिस्पूर थाना छेतनी ह अफारं करता का थारा क्या पिए सुचना मेरे द्वारा इसाथे तरण तकाल अपने पूरी टीम को ले इसने फोन करके बारबाद धम की जिता था कि तुझको मारेंगे मेरे मार को उपर गाली गया मुझे मानने का धम कि लिया इसका पूरा जीडी फाइल और जो बॉडिगाड और डाइवर तोटल बिजनेस के लिए मतलब उसका जो बिजनेस हो फैसन भाइब्स को के हम लोग बिजनेस करने वह जो हम वहां से निकल दिया तो मैंने एक उसके ही चचरी भाई है उनके साथ जो दिब्यंदुदा से नाम उसका तो उसके साथ हमने बि बिजनेस स्टार्ट करने का तैयर ही लिया तो देर महने में उलोग जान चुका था कि मैं बिजनेस करूंगा कुछ को लोग कभी भी नहीं मान पा रहे थे कि हम खुछ का बिजनेस करेंगा तो उसका बिजनेस हो बोल रहा थे कि एक जंगल में एक ही सेर रहता है तो दूसरा कोई सेन नहीं हो तो तुमको तुमोरा बिंफेस बंद करना हूँ